Hello friends, welcome back to our channel Delhi Bites. आज हम बनाने जा रहे हैं Kathal Masala. इसे हमने सेमी ग्रेवी में रखा है और ये बहुत ही डिलीशियस बनता है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए हमने आधा किलो कटहल लिया है, जिसे हमने अच्छे से वॉश करके इसके छोटे पीसेस काट लिए हैं। इसके ऊपर वाला हार्ड शेल हम रिमूव कर देंगे कुछ इस तरह से। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में तेल डालकर उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होने पर हम उसमें कटहल के पीसेस डालेंगे। इसे बीच-बीच में हिलाते रहेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। कटहल अब फ्राई हो चुका है, इसे हम बाहर निकाल लेंगे। मसाला बनाने के लिए हमने एक बड़ा प्याज, दो टमाटर, थोड़ा सा अदरक और नाइन क्लोव्स गार्लिक के रफली चॉप किए हैं, दो हरी मिर्च ली हैं और एक नींबू का रस लिया है। अब हम एक पैन लेंगे। पैन में दो चम्मच तेल डालकर उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होने पर इसमें एक बड़ी इलायची, दो सूखी लाल मिर्च, एक पीस दालचीनी का, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच कुटा हुआ साबुत धनिया डालेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद हम लहसुन, अदरक, प्याज डालकर इसे अच्छे से भून लेंगे। प्याज के हल्का सॉफ्ट होने पर हम इसमें टमाटर और एक चम्मच नमक डाल देंगे। अब हम इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद टमाटर सॉफ्ट हो जाएगा। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच देगी मिर्च और एक कप पानी डालेंगे। इसको हम पका लेंगे और इसके ठंडा होने पर हम इसे फिर ग्राइंड करेंगे। ग्रेवी अब ग्राइंड हो चुकी है। अब हम एक पैन लेंगे। पैन में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गर्म होने पर हम उसमें दो हरी मिर्च, एक चम्मच देगी मिर्च डालकर उसे अच्छे से मिक्स करके फिर हम ग्रेवी ऐड करेंगे। ग्रेवी के हल्का मिक्स होने के बाद हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कस्तूरी मेथी, आधा चम्मच नमक, एक चम्मच चाट मसाला और नींबू का रस डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें फ्राई किया हुआ कटहल ऐड करेंगे। कटहल को कवर करके हम इसे पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद ग्रेवी ने ऑयल छोड़ दिया है और आप देख सकते हैं कि कटहल हमारा रेडी हो चुका है। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें, ये बिल्कुल नॉनवेज जैसा लगेगा। और भी ऐसी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।